मुस्लिम लोगों ने हिंदू के लिए किया रक्तदान जिला अम्रोहा में आज अम्रोहा के जिला अध्यक्ष शाहरुक खान ने हिंदू मुस्लिम एक्ता की मिसाल कायम कर दी अमरोहा में जरूरत मंद को परवाज फाउंडेशन के जरिये कमलेश देवी पत्मी बिटपाल गीरी हसनपुर के निवासी हैं आज इस मरीज को बलड की आवश्रता पढ़ गई बलड नहीं मिलने पर परवाज फाउंडेशन के दो सदस्यों गफफार जैदी और कुवेट जैदी ने जरूरत पढ़ने पर रखदान किया जिससे मरीज की जान बच गई पीड़ित परिवार के लोगों ने परवाज फाउंडेशन की तारीब की फाउंडेशन के अध्यक्ष शारुख खान ने कहा कि हिंदो मसलिम एकता के लिए हर समय ये फाउंडेशन हमेशा तयार है और कहा कि हमारा मकसद है लोगों की मदद करने आज परवाज फाउंडेशन नम्रहों के दो सदर्स्यों ने और परवाज फाउंडेशन के सदर शारुख खान नम्रहों के दुवारा एक वाट्सप गुरूप में हसनपुर से एक कोस्ट डाली गई वह पॉजिटिक पुलेट के रिक्वाइरमेंट थी वहां से वहीं परवाज फाउंडेशन के सदर ने जो गुरूप को चेक किया तो हाँ उप्जबाची थी कमलेश देवी कोई हसनपुर के रहने वाली है वह एडमिट थी अलम्दलिल्ला हुनका दो यूनिट का इंतिजाम हमने करा दिया है और हमें कोई मजभ जाती कोई वेवगाओ नहीं हमें सिर्फ प्यार मुहबबत पाढ़ना है इंसानियत की मिसाल पैदा करनी है हम चाहते हैं कि हमारी जानिव से किसी की जान अगर एक कि नहीं जानी चाहिए हम चाहते हैं हमारी जानिव से लोग की जान बचनी चाहिए और मैं तमाम लोगों से गुजारिश करना चाहता हूं कि किसी को अगर पून की ज़रॉत पड़ती है तो आप लोग बढ़ चल के हिस्सा लें और जाद से जादा ब्लेट डोनेट करें क्योंकि दर असल ऐसा देखा जाता है कि जब ब्लेट की ज़रॉत पड़ती है तो सगा भाई, सगा रिशिजार, सगा चाचा कोई ब्लेट देने नहीं आता इसलिए हम हर किसी के लिए चाहे वो हिंदू हो, मुस्लीम हो, सीखो, इसाई हो, कोई भी हो हम 24 हंटे उन लोग के लिए तयार रहते हैं और मैं एक अपने फान्डेशन के जरिये से उद्देश्य मात्यम से कहना चाहता हूँ कि आप लोग की ना कोई जात देखें, ना कोई धर्म देखें, कोई भेतवाओं नहीं बस एक उपर वाले की अल्ला की रजा के लिए काम करें और हमारे जान इपसे किसी की जाननी जानी चाहिए, जान बशनी चाहिए मैं इसी के साथ अपनी बात खतम गरता हूँ अब शायर के अंदर किसी को भी ब्लड के जरूत पड़ती है, तो हमसे राप्ता करें, जाहिए जाय भारत